The question is, prove that tangent inverse 6x-8s3 upon 1-12x2 minus tangent inverse 4x upon 1-4x2 is equal to tangent inverse 2x, where 2x is less than 1 by 3. हमें अब ये प्रूव करना है, tangent inverse के साथ आपको angle ये दिया है, और दूसरा angle ये दिया है, और प्रूव करना है कि ये tan inverse 2x की equal है. अब देखो, यहाँ पर हमारे पास, पहले हम left hand side ले लेते हैं इसकी, so taking left hand side, 1-12x2 and second one is minus tangent inverse 4x upon 1-4x2. अब देखो, यहाँ पर अगर आप देखो, तो आप ही सोचोगे कि हमें 10 inverse x minus 10 inverse y वाला जो formula हमें वो apply करना चाहिए, बट इतने बड़े angles के साथ ही formula apply करना, थोड़ा tough हो जाएगा, क्योंकि ये हमारे पास इस form में बनेगा, x minus of y upon 1 plus xy. तो इतने बड़े angle के नीचे multiplication then simplification काफी बड़ा हो जाएगा, ठीक है, तो यानि कि हमें यहाँ पर यह देखना है कि में भी शायद ही कोई और identity, कोई और formula यहाँ पर बन रहा हूँ, अब tangent inverse में हमारे पास tangent 2x, tangent 3x, इन सब के formula हमने 11th standard में पढ़े थे और 12th में inverse के लिए प x square, तीनों powers है, 1, 2 and 3, तो यह हमारे पर सिर्फ और सिर्फ tangent 3x वाले formula में होती है, means जो tangent inverse 3x का जो formula होता है, वो हमारा यह होता है, tangent inverse 3x minus x cube upon 1 minus 3x square, तो यह इसकी form बन सकती है, x, x cube and x square, तो यहाँ दुनों जगा पर हमें 3 चाहिए, लेकिन यहाँ पर 6 और 12 है, तो देखते ह यहाँ पर हमें से कैसी convert करके लिख सकते हैं, कि हम इस form में से ले आएं, ठीक है, तो 6x है, तो 3 मैंने बहार ले लिया, तो शाथ में बचेगा 2x, अब देखो x की जगा पर क्या रहा है, हमारा 2x आ रहा है, तो means यहाँ पर यह किसका cube बन रहा है, 2x का cube बन रहा है यह, 8x cube can can be written as 2x cube divided by 1 minus, देखो यहाँ से अगर आपने 3 लिया बहार, तो बचेगा 4x square, और 4x square can be written as 2x whole square, तो यह formula हमने convert कर लिया है, इस form में, similarly हमारे पास यह जो formula है 4x upon 1 minus of x square, तो यह भी हमारे किस form में है, 2 into 2x, और यहाँ लिख सकते हैं 1 minus of 2x whole square, यह भी tangent inverse में हमारे पास formula होता ह ठीक है, तो हर जगा पर जो हमारे पास form है, वो 2x की form में बन गई है, तो हम यहाँ पर 2x को y लिख लेते हैं, आप बिना y suppose कि यह भी से कर सकते हो, ठीक है, तो अगर मैंने इसे 2x को y लिखा है, तो यहाँ पर क्या form बन जाएगी, 3y minus of y cube upon 1 minus 3 y square, और second में बन जाएगी, 2y upon 1 minus of y square, तो अब हमारे पास यह जो formula है, वो किसका बन गया, tangent inverse 3y minus of y cube upon 1 minus 3y square, तो यह किसका formula होता है, 3 tangent inverse y, और यह हमारे पास होता है, 2 tangent inverse y, अब 3 tangent inverse y, तो क्या बच गया हमारे पास, tangent inverse y, और y हमने क्या suppose किया था, वो हमने suppose किया था, 2x, तो y को आपर से replace कर देंगे हम 2x है, ठीक है और 2x less than 1 by 3 इसका क्या role है हमारे पास tangent inverse में जो भी हमारे पास formula होते हैं, वहाँ पर जो denominator हमारा 1 minus of 3 into 2x whole square must be greater than 0 यह हमारे पास positive होना चाहिए, तो यहीं से यह condition बन के आई है, ठीक है तो यहाँ पर आप mention कर सकते हो where 1 minus of 3 into 2x square is greater than 0, तो जब आप solve करोगे तो यही condition बन जाएगी हमारे पास तो इस type of question को हमें solve करना है Thank you